इंदिला एकादशी का ब्रत्त करने से और उस दिन शाली ग्राम के आगे श्राद करने से अपने पितरों की मुप्ती होती है ऐसा भागवान कृष्ण कहते हैं युदिश्ठिर को पूर्वकाल की बात है सत्यूग में इंद्रसेन नाम का राजा बड़ा विख्यात हुआ धार्मिक राजा था प्रजा उसकी सुखी थी उसके पिता किसी व्रत्त के भंग के दोश से यमलोक में पड़े हुए थे एक दिन नारज जी घूमते गांते यमलोक चले गए वहां इंद्रसेन के पिता प्रेशान थे और उन्होंने नारज जी से कहा कि नारज जी मेरा बेटा तो बड़ा धार्मिक है बड़ा अच्छा राज्य करता है पर मैं यहां पर यातना सहन कर रहा हूँ मेरी पीडा की समापती का कोई उपाए होना तो चाहिए आथ ही मुझे बताईए कि मेरी पीडा की समापती का उपाए क्या है नारजी ने कहा तुम बताओ क्या करना है मोले तुम जाओ धर्ती पर और मेरा बेटा इंद्रसेन जिस राज्य का राजा है उसे कहो कि तुम्हारा पिता परिशान है इंदिराय एकादशी का व्रत करे और शाली ग्राम के आगे विधीवत मेरा तरपन करे शालीग्राम की पूजा करे और उस पुन्य को अगर मुझे समर्पित करेगा तो मैं मुप्त होकर उच्च गती को प्राप्त होता नारजी धर्ती पर आए इंद्रसेन ने उनका सतकार किया आउगगत की और नारजी को पूछा की नारजी संतों का आना व्यर्थ नहीं होता है संतों के आने से आत्मिक शुद्धी होती है वुद्धी पवित्र होती है नैनों से दर्शन करके नैनों की शुद्धी होती है आपके आने का कारण जान सकता हूँ मैं और मेरे लिए क्या आदेश है तब नारज जी कहते हैं, कि मैं एक बार यमलोग गया था, तुमारे पिता को देखा, तुमारे पिता ने मेरे को एक मेसेज दिया है, एक संदेश भेजा है तुमारे लिए, और उस संदेश में ऐसा है कि इंद्र सेन, तुम इंदिरा एकादशी का व्रत करके, उस पुन्य को अपने पिता के नाम पर यदी संकल्प करके अरपित करोगे, तो मेरी मुक्ती हो जाएगी, इसलिए इंदिरा एकादशी का व्रत मेरे लिए करो और शाली ग्राम के आगे शराद करो. ये इंदिरा एकादशी, पितरों को मुक्त कराने के लिए सबसे स्रेष्ट एकादशी माले जाती है. क्या करना चाहिए इस एकादशी के दिन? कि सुबह सुबह सुर्योदै से पहले उठना चाहिए, दातुन करके भागवान नारेन का ध्यान करके. उनके आगे संकल्प करना चाहिए कि हे नारेन, आज मैं निराहार रहकर इस शराद को पूर्ण करूँगा. हे अच्चुत, आप मुझे अपनी शरण में ले और मेरे पितरों को नीच योनी से मुक्त करें. भागवान क्रिष्ण कहते हैं युदिष्ठिर से, कि युदिष्ठिर कोई समय में इंद्रसेन को नारद जी ने उनके पिता का संदेश दिया, और इस विधी से इंद्रसेन ने अपने रानियों और पुत्र सहित अपने पिता का श्राद किया. जैसे ही श्राद समाप्त हुआ, आकाश से फूलों की वर्शा हुई, और इंद्रसेन के पिता गरूड पर आरूड होकर विष्णुधाम को प्राप्त हो गए, इसलिए इंदिरा एकादशी की महिमा शास्त्रों में बढ़ने पिता. क्रिश्न कहते हैं कि इसको पढ़ने और सुनने मात्र से मनुष्य पापों से मुक्त हो जाता है। इसलिए हमने आपके आगे इंदिरा एकादशी की महत्म कहा, तो आप भी हर एकादशी को बिना भूले व्रत करने का संकल्प लोगे, साथी साथ दूसरों को करवाओगे, जो नहीं कर सकते कम से कम चावल का उप्योग तो गलती से भी नहीं करना चाहिए है। जो भी आपके इर्द इर्द है, चावल ना खाने का नियम उनसे जरूर लिवा लीजीगा। माम देवाय नमा, ओम नामो भगवते वासु देवाये। ओम नमो भगवते वासु देवाये। जो जो